लूट के बाद दुकानदार की हत्या पर चाय और दूसरे समान की दुकान चलाने वाले शौकत अलिक की अग्यात बदमाशों ने गला काट कर बड़ी बेरहनी से हत्या कर दी है हत्या की सूचना पर आसपास के लोगों की भीड लग गई और इसकी खबर पुलिस और उसके परिजनों को भी दे दी गई पुलिस ने मौके पर पहुँच कर जांच करते एफ एस एल की टीम भी मौके पर बुलाली जिन्होंने मौके से साक्षे इकठा करते हुए बॉडी को पोस्टमाटम के लिए भिजवा दिया क्या नाव आप अप दिया जो गटनोंगी क्या गटनोंगी शोकत बड़ाई इते मेने क्या काम करता था तो यह इंग चाय का उटलता इसमें चाय का उटलता रातवत की अधरी घरियों उनके तो मुवाइल और पेसे वाशे वासे सब ले गए जब मैं आया साड़ आड़ प क्या करण रहाता है वही है वही है वह लूट मार के नहीं आये थे लूट मार करके और उठे होंगे तो इसी पीच में उनका गर्दन काटी गई है कौन-कौन लोग तो जानते है उनने यह पता तो नहीं है खेरा जिन पर शाके उनका नाम दिखवाती है ने पुलिस आई थी इससे वह काम करते हैं चाहे वाय के साफ करते हैं वही चुटे पड़ेगी कि अच्छे क्या लगता है क्या मतलब को गर्दन काटी गई थी क्या किस कारण मोदू थी वही चीना चप्टी का केतो रहूं कि जब उठे होंग उनकी आप खुली होगी तो इसमें जबाव में उन